जूनियर एनटीआर की बहुप्रतीक्षित फिल्म Devara की पहली झलक सामने आ गई है और यह चर्चा का विषय बनी हुई है। पहली झलक में हम नावों को किनारे की ओर जाते हुए देख सकते हैं। जैसे ही नावें किनारे पर पहुंचती हैं, गुंडे जूनियर एनटीआर से भिड़ जाते हैं और हत्याएं शुरू हो जाती हैं। जूनियर एनटीआर को लोगों को बेरहमी से मारते और समुद्र में अपने हथियार धोते देखा जा सकता है। वीडियो जूनियर एनटीआर के संवाद अनुवादित के साथ समाप्त होता है। इस समुद्र ने मछलियों से ज्यादा खून और हथियार देखे हैं, इसलिए इसे लाल सागर कहा जाता है। वीडियो को काली और नीली रोशनी में शूट किया गया है। Devara जाह्नवी कपूर की तेलुगु डेब्यू है। कुछ महीने पहले जाह्नवी कपूर ने अपने इंस्टाग्राम प्रोफाइल पर शूट से एक बीटीएस फोटो शेयर की थी। फोटो में जाह्नवी कपूर को नीली साड़ी पहने देखा जा सकता है, जिसे उन्होंने हरे रंग के ब्लाउज के साथ पेयर किया है। क्लिक में वह काजल लगी आंखों के साथ नजर आ रही हैं। जाह्नवी कपूर ने पोस्ट को कैप्शन दिया, सेट और टीम को मिस कर रही हूं और थंगम हूं। पिछले साल अपने चालीसवें जन्मदिन पर जूनियर एनटीआर ने फिल्म के शीर्षक की घोषणा की थी और Devara की रिलीज की तारीख का खुलासा किया था। यह 5 अप्रैल 2024 को सिनेमाघरों में रिलीज होगी। काम के मोर्चे पर जूनियर एनटीआर जनता गैराज के बाद फिल्म के लिए कोराटाला शिवा के साथ फिर से जुड़ेंगे। जूनियर एनटीआर का पेशेवर तौर पर 2023 शानदार रहा है। उन्होंने पंचानवेवें ऑस्कर में भाग लिया, जहां उनकी फिल्म आरआरआर के गाने नातू नातू ने सर्वश्रेष्ठ मूल गीत का पुरस्कार जीता। फिल्म में प्रकाश राज, श्रीकांत मेका, टॉम शाइन चाको, नारायण और सैफ अली खान भी हैं। अनिरुद्ध रविचंदर ने संगीत तैयार किया है। श्रीकर प्रसाद परियोजना के संपादक हैं। रत्नावेलु सिनेमैटोग्राफी संभाल रहे हैं और प्रोडक्शन डिजाइन साबू सिरिल संभालेंगे।